ठीक है, तो आज हम लोग जो है D and F block elements में atomic and ionic radii का ट्रेंड पढ़ रहे हैं। Atomic and ionic radii क्या होता है तो पहले ही जान चुके हैं कि atomic रेडिया मतलब रेडियस है, है ना। तो रेडियस के बारे में जान चुके हैं, Atomic साइज है, सारे चीज़ तो क्लास 11 में ही पढ़ चुके हैं। तो अब हम लोग यहाँ पढ़ेंगे trends of atomic and ionic radii in the period and the group. तो यहाँ पर ज़्यादातर तो पीरियड ही पढ़ेंगे क्योंकि हम specific portion of the periodic table पढ़ रहे हैं ट्रांजिशन एलिमेंट का, तो ज़्यादातर हम तो पढ़ेंगे सीरीज में पढ़ेंगे, 3D series 4D series में क्या होता है ट्रेंड Atomic radius का, ionic radius. जो ट्रेंड Atomic radius का होगा वही ionic radius का होगा, अगर सबके ऊपर ऑक्सीडेशन नंबर सेम है। ऑक्सीडेशन नंबर डिफरेंट होगा तो ionic radii का ट्रेंड डिफरेंट हो सकता है, लेकिन अगर ऑक्सीडेशन स्टेट सेम है मतलब सबके ऊपर पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज जो भी है सेम है, अगर 1 1 पॉजिटिव है सब पे 1, 2 2 पॉजिटिव है सब पे 2 पॉजिटिव है, तो अगर ये ऑक्सीडेशन नंबर सेम है सबका, ठीक है ना, तो ionic radii का भी वही होगा ट्रेंड जो कि atomic radii का। इसलिए अगर हम atomic radii पढ़ रहे हैं तो ionic radii भी पढ़ रहे हैं, ये दोनों में ट्रेंड सेम होगा, रीजन भी सेम रहेगा। लेकिन जब रहेगा ऑक्सीडेशन स्टेट डिफरेंट रहेगा, आयनिक है ना, जो ट्रांजिशन एलिमेंट का जो आयन है, ट्रांजिशन एटम का जो आयन है, अगर वो आयनिक कंडीशन में है और उसका ऑक्सीडेशन स्टेट डिफरेंट है, तब फिर और भी रीजन्स वहाँ दिखाना पड़ेगा, तब सेम ट्रेंड फॉलो नहीं होगा, ट्रेंड डिफरेंट होगा, स्पेसिफिक होगा, मतलब कंडीशन वाइज उसको डिस्कस करना पड़ेगा। इन जनरल हम नहीं डिस्कस कर पाएंगे अगर ऑक्सीडेशन स्टेट डिफरेंट है, लेकिन अगर ऑक्सीडेशन स्टेट सेम है तो इन जनरल हम डिस्कस करेंगे। जो डिस्कशन है atomic radii में होगा वही ionic radii में होगा। तो इसलिए atomic radii पढ़ रहे हैं तो ionic radii में कोई समस्या आने वाला नहीं है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट हम क्या लिखे हैं, the atomic and ionic radii of the transition element is smaller than S block element and greater than P block element. तो पीरियोडिक टेबल हमारा ही है, ये बीच वाला हिस्सा है, ये हो गया P, ये P है, इधर S block element है, यहाँ d block element है ही ना है पीरियोडिक टेबल, और नीचे में है ये F block है, यही है पीरियोडिक टेबल ना, यही वाला हिस्सा ना डी है।
Yes. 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 F. Yes. Yes.
ये कह रहा है कि atomic और ionic radii जो है डी का एस से ज़्यादा होता है और पी से, है ना, एस से कम होता है और पी से ज़्यादा होता है, है ना। तो यहाँ पर क्या रीजन होगा, यहाँ पर रीजन होगा कि जब लेफ्ट टू राइट जाता है तो Atomic नंबर बढ़ता है, है ना। Atomic नंबर बढ़ता है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है।
Yes, sir. Yes.
जब लेफ्ट टू राइट हम मूव करेंगे इसे किसी भी पर्टिकुलर पीरियड है ना, किसी भी पर्टिकुलर पीरियड में हम लोग बढ़ेंगे लेफ्ट टू राइट,
Yes, sir.
तो यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करेंगे देखना, तो इधर से इधर जब आएगा तो Atomic नंबर बढ़ेगा, तो Atomic नंबर बढ़ेगा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बढ़ेगा और नंबर ऑफ प्रोटॉन भी बढ़ेगा।
Yes. Yes. Yes.
जब नंबर ऑफ प्रोटॉन इधर से इधर बढ़ेगा तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा।
Yes.
अब इधर से इधर जब हम लोग आते हैं खास करके एस में, तो इलेक्ट्रॉन जो है लास्ट ऑर्बिट में जमा होता है, Last orbit में inter, last electron last orbit में जाता है ना, वहाँ पर कोई स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं होता है, कोई स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं होता, इसलिए न्यूक्लियर चार्ज जो है वो बढ़ जाता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है, ठीक है ना।
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes. Yes.
आया बात समझ में है?
Yes. Yes.
तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ प्रोटॉन तो बढ़ रहा है, ठीक है, जो उसके चलते न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा।
Yes. Yes.
लेकिन लेफ्ट टू राइट जब बढ़ते हैं तो इलेक्ट्रॉन जो है एक ही ऑर्बिट में जमा होता है, या तो लास्ट ऑर्बिट में या उससे पहले एक पहले डी में जमा होता है, n-1 d में जमा होता है, ठीक है।
Yes, sir.
एस पी ब्लॉक जो होता है वो बहुत स्क्रीनिंग इफेक्ट देता है, ठीक है।
Yes.
एस तो खैर स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं देता, पी बहुत देता है स्क्रीनिंग इफेक्ट, डी जो है स्क्रीनिंग इफेक्ट कम देता है, ठीक है ना।
Yes. Yes.
P जो है काफ़ी ज़्यादा स्क्रीनिंग इफेक्ट देता है।
Yes.
यहाँ पर तो एस इन्वॉल्व है,
Yes.
P इधर इन्वॉल्व है, बीच में डी इन्वॉल्व है।
Yes.
Electron तो ही लास्ट में जाएगा या लास्ट से एक पहले वाला में जा रहा है। तो इलेक्ट्रॉन जो है चूँकि सेम ऑर्बिट में जा रहा है, इलेक्ट्रॉन चूँकि सेम ऑर्बिट में जा रहा है तो स्क्रीनिंग इफेक्ट बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है, बहुत कम होगा।
Yes.
और सबका पीरियड सेम है ना, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट हो ही रहा है लेकिन सेम हो रहा है।
Yes.
थ्रू आउट the period जो है स्क्रीनिंग इफेक्ट लगभग सेम हो रहा है, समझ गया कि नहीं?
Yes.
Throughout the period screening effect लगभग सेम हो रहा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जा रहा है, ठीक है।
Yes. Yes.
लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन आज चूंकि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो स्क्रीनिंग इफेक्ट कम होगा, लेकिन होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, होगा, क्योंकि सब सेम ऑर्बिट में जा रहा है, Orbit तो बदल नहीं रहा है, Orbit same है सबका, तो सारा इलेक्ट्रॉन तो एक ही जगह जमा हो रहा है, एक ही ऑर्बिट में जमा हो रहा है, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट सेम हो गया थ्रू आउट the period.
Yes. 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 Yes.
इसलिए स्क्रीनिंग इफेक्ट का उतना इम्पोर्टेंस नहीं है, वेरिएशन नहीं है।
Yes.
तो आयनिक साइज में वेरिएशन आया कहाँ से? आयनिक साइज में वेरिएशन आया न्यूक्लियर चार्ज के चलते। अब न्यूक्लियर चार्ज है और स्क्रीनिंग इफेक्ट भी हो रहा है, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट उसको थोड़ा कम करेगा।
Yes.
तो चूंकि न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है, Increase हो रहा है, और स्क्रीनिंग इफेक्ट में कोई चेंज खास नहीं हो रहा है, तो जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो बढ़ जाता है।
Yes. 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 Yes.
इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा जब लेफ्ट टू राइट आ रहा है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ेगा।
Yes.
तो जब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन को पुल करेगा इफेक्टिवली, तो साइज क्या होगा, छोटा हो जाएगा। इसीलिए एस ब्लॉक से d-block element का साइज छोटा होता है, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज यहाँ और बढ़ा।
Yes. Yes.
जैसे जैसे लेफ्ट टू राइट आ रहे हैं, इसका जो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, तो जैसे जैसे न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा वैसे वैसे Atomic साइज कम होता जाएगा, क्योंकि पुलिंग जो कैपेसिटी है न्यूक्लियस का वो बढ़ते जा रहा है, तो स्क्वीज इन हो जाएगा, साइज छोटा होता जाएगा।
Yes.
इसलिए एस ब्लॉक से d-block का Atomic साइज जो है छोटा होगा, ठीक है। और इसी तरह से घटता जाएगा साइज, ठीक है।
Yes.
तो ये पी ब्लॉक से बड़ा होगा नहीं, पी से पहले है, d-block element P से पहले है, नहीं घटते ही जाएगा ना, ये और घटेगा, पी में और ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगा।
Yes. Yes.
सबसे छोटा साइज तो पी में ही मिलेगा, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज तो और बढ़ेगा, क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन जैसे जैसे इधर आते जाएगा बढ़ते जाएगा, तो न्यूक्लियर चार्ज कंटिन्यूसली बढ़ेगा।
Yes.
तो जब न्यूक्लियर चार्ज कंटिन्यूसली बढ़ेगा तो Atomic radius decrease करेगा, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है।
Atomic radius decrease.
समझ गए?
Yes.
तो समझ गया पहला statement, atomic and ionic radii of the transition element is smaller than S block, S block से छोटा होगा साइज और पी ब्लॉक से बड़ा होगा, क्योंकि एस और पी के ही बीच में है, P से पहले है ना ये, तो इसका साइज बड़ा होगा, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज पी में ज़्यादा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन पी में ज़्यादा हो जाएगा, S D के मुकाबले पी में नंबर ऑफ प्रोटॉन ज़्यादा होगा, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज और ज़्यादा हो जाएगा पी में, तो पुलिंग कैपेसिटी और बढ़ गया तो और छोटा हो जाएगा साइज, तो इसीलिए पी से बड़ा हो गया डी।
Yes. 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 Yes.
ठीक है, तो अपने लैंग्वेज में अपने से अरेंज करके लिख दोगे, ठीक है, आंसर ठीक है कि नहीं?
Yes.
हाँ अच्छा ठीक है। अब दूसरा स्टेटमेंट आ रहा है among the particular transition series. अब एस और पी को हमको डिस्कस नहीं करना है, अब हमको डिस्कस करना है 3D series, 4D series, 5D series, 6D series, यही ना है?
Yes.
हाँ, यही सीरीज है, यही ना।
Yes.
अब हमको इसी में डिस्कस करना है। नेक्स्ट जो आ गया अब इसमें डिस्कस करना है left to right among the particular transition series. यही है transition series.
Yes.
Particular transition series मतलब किसी एक सीरीज में डिस्कस करेंगे, चाहे 3D में करें, 4D में करें, 5D में करें, 6D में करें, किसी सीरीज में डिस्कस करेंगे, ट्रेंड तो सेम ही रहेगा ना।
Yes.
इसमें से कोई भी सीरीज में हम डिस्कस करेंगे तो ट्रेंड तो हमारा सेम ही रहेगा atomic ionic radius का। आया बात समझ में? क्या कह रहा है कि as the atomic number increases, left right जाएंगे, atomic नंबर इंक्रीज करेगा तो atomic radii first decreases.
Yes, sir.
Atomic radii शुरू में डिक्रीज करेगा, जो जनरल ट्रेंड पढ़े उसके हिसाब से, है ना, डिफरेंट नहीं, ठीक है।
Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Till the middle, middle आते आते जो है वो घटते रहेगा, Middle में आने के बाद कांस्टेंट हो जाएगा, और लास्ट वाला जो एक एलिमेंट ग्रुप 12 वाला वो अचानक बढ़ जाएगा उसका साइज।
Yes. Yes. Yes.
समझ गए कि नहीं? हाँ?
Yes.
तो ग्राफ जो आएगा, अगर हम ग्राफ बनाएंगे, ठीक है, अगर हम ग्राफ बनाएंगे साइज का, ठीक है, इधर हम लोग रेडियस दे देते हैं, इधर हम लोग रेडियस दे देते हैं, और इधर Atomic नंबर दे देते हैं, ठीक है, इधर Atomic नंबर, ठीक है।
Yes.
तो मान लो कि यहाँ पर स्कैंडियम है, अगर 3D series को हम कंसिडर कर रहे हैं तो पहला कौन होगा? स्कैंडियम ही।
Yes.
तो ये ऐसे घटेगा, ऐसे घटना शुरू होगा, और यहाँ बीच आया ना, अब यहाँ तक घटा मिनिमम, अब यहाँ से यहाँ जो है सेम रहेगा, अचानक लास्ट में बढ़ जाएगा।
Yes.
यहाँ जिंक हो गया, यहाँ पर बढ़ गया ना, Zinc हो गया, ये स्कैंडियम हुआ, और यहाँ पर मैग्नीज हुआ, Manganese से लेकर के कॉपर तक सेम रहेगा, मैग्नीज से कॉपर तक सेम रहेगा।
Yes. Yes. Yes.
समझ में आया? Manganese to copper, Mn to Cu, atomic size लगभग सेम रहेगा, चेंज नहीं होगा।
Yes. Yes. Yes.
और स्कैंडियम से मैग्नीज तक धीरे धीरे घटता जाएगा। स्कैंडियम से अगर हम 3D series का हम बात करें तो पहला एलिमेंट स्कैंडियम होता है, है ना, दूसरा एलिमेंट टिटेनियम होगा, तीसरा वेनेडियम होगा, उसका क्रोमियम होगा, तब ना मैग्नीज आएगा।
Yes. Yes.
हाँ, और फिर मैग्नीज के बीच में आता है, है ना, आयरन आएगा, हाँ, cobalt nickel, iron cobalt nickel आएगा बीच में, उसके बाद आएगा कॉपर, कॉपर के बाद जिंक, यानी ये कॉपर ग्रुप 11 में है।
Yes. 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 Yes.
हाँ, तो यहाँ पर मैंगनीज से लेकर के कॉपर तक एकदम फ्लैट रहेगा, साइज में चेंज नहीं होगा।
Yes.
समझ गया ना, लगभग बराबर रहेगा, इतना कम चेंज रहेगा कि हम उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और अचानक लास्ट वाले का जिंक का बढ़ जाता है, अचानक लास्ट वाले का बढ़ जाता है, ऐसा क्यों होता है?
Yes.
और यही ट्रेंड 4D में मिलेगा, यही ट्रेंड 5D में मिलेगा, यही ट्रेंड 6D में मिलेगा। जो ट्रेंड हम इस 3D में पढ़ रहे हैं सीरीज में, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में पढ़ रहे हैं, same trend of atomic size, ionic size मिलेगा चारों ही ट्रांजिशन सीरीज में। इसका रीजन क्या है कि स्कैंडियम में का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, 3d1,
3D1. Yes.
इसका मैंगनीज का 3d5 है, इसका 3d है।
Yes, sir. 10.
तो सबसे कम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें है, ठीक है, हाँ, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन।
Yes. Yes.
अब क्या होता है कि लेफ्ट टू राइट जब जा रहे हैं, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज तो बढ़ रहा है, Nuclear charge, effective nuclear charge बढ़ता है, ये बात मालूम है, तो यहाँ भी बढ़ेगा।
Yes. Yes.
जब हम इधर से इधर, इधर से इधर जब बढ़ रहे हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, इसी के चलते ना रेडियस बढ़ रहा है,
Yes, sir.
है ना, है?
Yes, sir. Yes.
लेकिन ट्रांजिशन सीरीज में आने के बाद एक और नया चीज हो रहा है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन, लास्ट इलेक्ट्रॉन का जो एंट्री हो रहा है ना, वो लास्ट ऑर्बिट में नहीं हो रहा है, Last orbit से एक पहले वाला
Yes. Yes. Yes.
n-1 d में हो रहा है। लास्ट इलेक्ट्रॉन NS में नहीं जा रहा है, जा रहा है n-1 d में जा रहा है।
Yes. Yes.
Last S block में लास्ट इलेक्ट्रॉन NS में जाता है, P में जाता है NP में।
Yes. Yes.
अगर P block element है जाता है लास्ट इलेक्ट्रॉन NP में, है?
Yes.
S block element है तो जाता है NS में।
Yes.
लेकिन जब वो d block element है, ट्रांजिशन एलिमेंट है, n-1 d में, लास्ट वाला ऑर्बिट छोड़ करके उसके पहले वाला Orbit में जा रहा है लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन, यानी नया नया इलेक्ट्रॉन जो आ रहा है इसमें जा रहा है, Last से पहले वाला इनर ऑर्बिट हो गया।
Yes. Yes. Yes.
ये Inner orbit ही ना स्क्रीनिंग इफेक्ट देता है।
Yes.
ये सही है कि डी ऑर्बिटल स्क्रीनिंग इफेक्ट कम देता है, पी ब्लॉक सबसे ज़्यादा देता है, एस ब्लॉक सबसे ज़्यादा देता है, लेकिन डी ऑर्बिटल भी तो देता है ना स्क्रीनिंग इफेक्ट, तो कुछ तो असर आएगा ही ना। तो लेफ्ट टू राइट जब जा रहे हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज कर रहा है, Nuclear charge increase कर रहा है।
Yes. Yes.
Left to right जा रहा है तो न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करेगा क्योंकि Atomic नंबर बढ़ रहा है।
Yes.
Left to right जा रहा है तो Atomic नंबर बढ़ेगा ना, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ेगा तो न्यूक्लियर चार्ज तो बढ़ेगा ही।
Yes.
जो ट्रेंड चल रहा है पीरियड में, हम अभी भी तो पीरियड में ही घूम रहे हैं, है ना, फोर्थ पीरियड में जा रहे हैं।
Yes.
आई बात समझ में?
Yes.
हाँ?
लेकिन यहाँ पर एक नया चीज क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन 3D में जा रहा है, स्क्रीनिंग इफेक्ट भी आ रहा है। यहाँ स्क्रीनिंग इफेक्ट बदल रहा है। एस और पी में क्या होता है कि सेम रहता है स्क्रीनिंग इफेक्ट, क्योंकि सारा इलेक्ट्रॉन लास्ट ऑर्बिट में है और लास्ट ऑर्बिट वाला स्क्रीनिंग इफेक्ट देता नहीं है, जो स्क्रीनिंग इफेक्ट है अंदर वाला वो पड़ा हुआ है वही रह गया। लेकिन इसमें तो लास्ट इलेक्ट्रॉन अंदर जा रहा है, लास्ट इलेक्ट्रॉन लास्ट से एक पहले में जा रहा है, तो जब इनर ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जाएगा तो स्क्रीनिंग इफेक्ट तो बढ़ेगा।
Yes sir.
तो पहला है 3d1, एक इलेक्ट्रॉन है ना, इलेक्ट्रॉन तो है, इसके चलते कुछ स्क्रीनिंग।
Yes. Yes
स्कैंडियम के बाद आएगा टिटेनियम, उसमें दो इलेक्ट्रॉन है 3d में, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट और थोड़ा बढ़ गया।
Yes. Yes.
उसके बाद आएगा टिटेनियम के बाद वेनेडियम आता है, उसमें तीन इलेक्ट्रॉन है, d3 है, है ना, 3d3 है ना, तीन इलेक्ट्रॉन है उसमें, तो और स्क्रीनिंग इफेक्ट बढ़ गया।
Yes. Yes. Yes.
इस तरह से यहाँ तक बढ़ते ही जाएगा 5 तक, 5 तक क्या होगा, बढ़ते ही जाएगा।
Yes.
ठीक है, एक तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी है, ठीक है ना।
Yes.
हाँ, तो ये जो इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है तो स्क्रीनिंग इफेक्ट बढ़ रहा है ना, तो ये जो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है उसके उल्टा ये काम करता है, उसको मैनेज करना शुरू कर देता है, उसके इफेक्ट को कम करना शुरू कर देता है।
Yes. Yes.
इसलिए ये जो है रेडियस घटता तो जरूर है, लेकिन रेट स्लो हो जाता है, Decrease slow हो जाता है।
Yes. Yes.
इधर जितना तेजी से घटा था एस से डी में आने में, अब डी के अंदर अगर देखोगे तो decrease
Yes. Yes.
in atomic radius slow हो जाएगा। क्यों स्लो हो जाएगा? क्योंकि इनर ऑर्बिटल में, इनर ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जा रहा है जो स्क्रीनिंग इफेक्ट को बढ़ाता जाएगा।
Yes.
Screening effect बढ़ेगा तो न्यूक्लियर चार्ज को मैनेज करेगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे को उल्टा है।
Yes sir.
Nuclear charge क्या करता है? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को बढ़ाता है, और screening effect force of attraction को घटाता है, Loose करता है।
Yes sir. Yes sir. Yes.
तो दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट काम कर रहा है।
Yes.
तो ये जो स्क्रीनिंग इफेक्ट है न्यूक्लियर चार्ज को का जो इफेक्ट है उसको कम करेगा, कम करेगा तो डिक्रीज तो होगा लेकिन स्लो हो जाएगा।
Yes.
लेकिन D5 आते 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 स्क्रीनिंग इफेक्ट और न्यूक्लियर चार्ज का इफेक्ट लगभग बराबर हो जाएगा।
Yes.
D5 आते आते स्लो तो हो रहा है, डिक्रीज जैसे जैसे बढ़ रहे हैं डिक्रीज स्लो होते जा रहा है, स्लो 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 हो रहा है। और डायग्राम थोड़ा फास्ट दिख गया है, Diagram यहाँ ऐसे जाना चाहिए है ना, डायग्राम में फास्ट दिख रहा है, इतना फास्ट नहीं दिखाना है, डायग्राम में यहाँ से ऐसे है ना, स्लो दिखाना है।
Yes.
आया बात समझ में?
Yes.
हाँ, इतना नीचे नहीं कर देना, तुम लोग जो डायग्राम बनाओगे उसको यहीं से ऐसे कर देना, डायग्राम स्लो कर देना है डिक्रीज को, ठीक है।
Yes.
डिक्रीज क्या होता है? स्लो हो जाता है।
यहाँ आने के बाद डिक्रीज होना बंद हो जाता है। मैग्नीज से कॉपर तक कोई डिक्रीज नहीं होता है ionic radius.
Yes.
क्यों? कि वहाँ पर जैसे जैसे स्क्रीनिंग इफेक्ट बढ़ रहा है और मैग्नीज आते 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 स्क्रीनिंग इफेक्ट यानी D5 configuration आते आते स्क्रीनिंग इफेक्ट इतना आ जाता है कि ये जो इंक्रीज इन न्यूक्लियर चार्ज है उसको मैनेज कर लेता है पूरी तरह से, दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को जीरो कर देता है, दोनों बराबर हो गए तो कोई असर नहीं है।
Yes. Yes.
दोनों मार दिया एक दूसरे के गाल में, तुम मारा हम भी मारे, बराबर हो गया गाल लाल। समझ गया कि नहीं? और नया कुछ इम्पैक्ट नजर आ रहा है, वैसे ही दिख रहा है, ठीक है ना। तो चूंकि यहाँ से यहाँ तक जो है स्क्रीनिंग इफेक्ट और इंक्रीज इन न्यूक्लियर चार्ज एक दूसरे को एग्जैक्टली बैलेंस कर देता है, तो इफेक्ट एक दूसरे का कैंसिल हो गया तो जीरो हो गया।
Yes.
अब ना घटेगा ना बढ़ेगा, अब ionic radius घटने वाला है और ना बढ़ने वाला है, इसीलिए यहाँ मैग्नीज से कॉपर तक सेम रहेगा, Manganese से कॉपर ग्रुप 11, और उसके बाद अचानक जिंक में बढ़ जाता है।
Yes. Yes.
अचानक क्या होता है, जिंक में बढ़ जाता है, ठीक है।
Yes.
जिंक में बढ़ जाता है क्यों? क्योंकि जिंक में जो है ना पूरी तरह से पेयर्ड हो जाता है, ठीक है ना, पूरा भर गया।
Yes. Yes. Yes.
तो अब स्क्रीनिंग इफेक्ट जो है यहाँ पर क्यों बढ़ गया,
Yes.
Size क्यों बढ़ गया? क्योंकि वो कंप्लीटली फिल्ड हो गया ना। कंप्लीटली फिल्ड होने के कारण जो है उसका जो स्क्रीनिंग इफेक्ट का क्या होगा, वो जो है न्यूक्लियर चार्ज के ऊपर ओवर पावर कर लेगा,
Yes.
समझ गया ना। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है? इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन बढ़ गया, D10 हो गया ना सारा।
Yes.
यहाँ से इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन भी बढ़ना शुरू हो गया। D5 तक सब में एक एक इलेक्ट्रॉन, सारे D5 है तो 5 को बक्सा है ना, तो सब में एक एक के इलेक्ट्रॉन जा रहा है, एक एक के गया D5 तक।
Yes. Yes. Yes.
तो अभी तक कोई रिपल्सन नहीं है D5 तक।
Yes.
D6 आया तो रिपल्सन भी तो होने लगा, D5 का D6 repulsion, तो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन आ गया।
Yes. Yes.
Copper तक मैनेज हो, कॉपर के बाद वो चूंकि कंप्लीटली फिल्ड हो गया, पूरा भर गया ना, तो अब सारे का सारे इलेक्ट्रॉन पेयर हो गया।
Yes. Yes. Yes.
वहां पर जो है इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन काफ़ी ज़्यादा हो गया। जैसे ही कंप्लीटली फिल्ड होता है इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन जब काफ़ी ज़्यादा हो जाता है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फैल जाता है। इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन ज़्यादा होने के कारण इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फैल जाता है, मतलब सूजन हो गया, है ना, लूजली बाउंड हो गया, स्क्वीज आउट हो गया, तो साइज बढ़ गया, है ना। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के कंपैरिजन में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन ज़्यादा हो गया, जिसके चलते वो फैल गया। सब में रिपल्सन बढ़ गया सारे इलेक्ट्रॉन में, तो इलेक्ट्रॉन दूर दूर अरेंज हो गया, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फैल गया। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जब फैल गया तो साइज बढ़ गया। तो अचानक जो साइज बढ़ जाता है, ये जो कम्प्लीटली फिल्ड हो जाता है ना, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन बढ़ना ही से शुरू हुआ, लेकिन जैसे ही कम्प्लीटली फिल्ड होता है ना, तो बहुत ज़्यादा हो जाता है इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन, जिसके चलते उसमें स्वेलिंग आ जाता है, तो साइज बढ़ गया, लूजन अप हो जाता है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज वहाँ पर डोमिनेंट नहीं रह जाता है, सबसाइड कर जाता है, डोमिनेंट हो जाता है inter electronic repulsion. Screening effect तो बढ़ ही रहा है, और उसके साथ स्क्रीनिंग इफेक्ट बढ़ने के साथ साथ वहाँ पर इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन भी बढ़ गया, दोनों मिल करके न्यूक्लियर चार्ज को दबा दिया। समझ गया कि नहीं? इसका इफेक्ट चल गया, इसलिए उसका जो साइज है वो बढ़ गया। समझ में आ गया? क्लियर हुआ? क्लियर? तो आयनिक एंड atomic radii दोनों में ट्रेंड सेम रहेगा, आंसर भी सेम देना है, एक्सप्लेनेशन भी सेम देना है। यहाँ पर ध्यान से आंसर देना। इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन का डिस्कशन जरूर होना चाहिए कॉपर से जिंक के बीच में, बढ़ रहा है यहीं से, लेकिन यहाँ पर कम्प्लीटली फिल्ड होने के बाद अचानक काफ़ी ज़्यादा इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन हो जाता है और स्क्रीनिंग इफेक्ट तो बढ़ ही रहा है। दोनों में का जो कंबाइंड इफेक्ट है वो इफेक्टिव जो न्यूक्लियर चार्ज के ऊपर वो ओवर पावर कर लेता है, उसको अपने कब्जे में ले लेता है, डोमिनेट करने लगता है। समझ गया ना? हाँ, क्लियर? और जिसके चलते जो है उसका साइज बढ़ जाता है क्योंकि वो स्वेल्स हो जाता है। ठीक है, समझ में आ गया? क्लियर हुआ? हाँ, याद रखना। और यही ट्रेंड जो है सारे सीरीज में चलेगा। ठीक है।